हेलो दोस्तों, good morning guys, welcome back to my new video. आज फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ और आज के वीडियो के अंदर हम बात करेंगे दोस्तों bhadegadi. bhadegadi के अंदर ऐसा एक फीचर्स है जिसके थ्रू आप अपना खुद से पहचान सकते हो कि जो ड्यूटी जिसने डाली हुई है वो बंदा फ्रॉड तो नहीं है, कहीं फेक ड्यूटी तो नहीं डाली है। आजकल आप देख रहे होगे व्हाट्सअप ग्रुप देख रहे होगे या फिर आप प्राइवेट वगैरह एप्लीकेशन यूज कर रहे होगे, वहाँ पर आपको एडवांस पेमेंट मांगा जाता है, पाँच सौ रुपये हो या हज़ार रुपये हो। कुछ ड्राइवर को ऐसा लगता है कि मेरे पाँच सौ रुपये कहीं चले ना जाएं, सामने वाला कहीं मेरे साथ फ्रॉड ना कर दे, इस चीज़ को लेकर के उसके मन में कन्फ्यूजन रहती है। तो फाइनली आज का वीडियो मैं आपके लिए ऐसा लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने जिससे भी ड्यूटी आप उठा रहे हैं, जिसको एडवांस पेमेंट दे रहे हैं, उससे आपको कैसे पता लगेगा कि ये बंदा फ्रॉड है या फिर फेक ड्यूटी है। तो फाइनली आज का वीडियो इसी के ऊपर है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। तो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं शुरू। दोस्तों अगर बहुत सारी ड्यूटीज वगैरह आती हैं वो व्हाट्सअप ग्रुप में, जो लोग व्हाट्सअप ग्रुप में ड्यूटी कर रहे हैं उनको कभी मालूम नहीं पड़ता होगा कि सामने वाला जो ड्यूटी पड़ी है वो फेक ड्यूटी है क्या रियल ड्यूटी है, उसको कभी पता नहीं होगा और ना ही पता कर पाएगा। मैं भी पता नहीं कर सकता। अगर मैं किसी वेंडर को पहचानता हूँ, उसकी ड्यूटी वगैरह कंटिन्यू देखता हूँ तो, तो मेरी माइंड के अंदर रहता है। लेकिन न्यू बिगनेस ड्राइवर के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है कि अक्सर मुझे कई सारे भाई कमेंट करते हैं कि आसिफ भाई ये एडवांस पेमेंट मांगने का सिस्टम क्या है। तो एडवांस पेमेंट अगर आप किसी को दे रहे हैं तो bhadegadi अगर एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हैं तो bhadegadi के अंदर आपको एक ऐसा फीचर्स मिल जाता है जिसके अंदर आप अपनी ड्यूटी जिससे ले रहे हैं, जिसको एडवांस दे रहे हैं, अगर वो फेक है वो पहचान सकते हैं। दूसरा, अगर बाई चांस आपने कर भी दिया तो उसको पकड़ सकते हैं, ओनर भी आपको रिजल्ट दे देगा। अगर आपको वो चीज़ मालूम है, फीचर्स के अंदर आपने चेक कर ली तो आप फ्रॉड होने से बच सकते हैं। दूसरा, वो उस फ्रॉड को पकड़ भी सकते हैं ताकि वो और लोगों तक, और लोगों के साथ जो भी ड्राइवर समाज होते हैं उनके साथ और फ्रॉड ना कर सके उस एप्लीकेशन के थ्रू। देखिए कई सारी एप्लीकेशन आती है, गूगल प्ले स्टोर है, लिंक वगैरह है, वीडियो वगैरह देखा तो फ्रॉड जो करने वाले होते हैं वहाँ से वो ऑलरेडी डाउनलोड कर लेते हैं। अब डाउनलोड करने के लिए उनको क्या चाहिए, दो डॉक्यूमेंट डालने होते हैं, आधार कार्ड और लाइसेंस और एक कॉन्टेक्ट नंबर। ये डालने के बाद ही उनका वेरीफाई होता है। उसके बाद वो ड्यूटी डाल के आपके साथ फ्रॉड करते हैं, एडवांस वगैरह ले लेते हैं। उसके बाद देने के बाद उनके बाद जैसे ही एडवांस पहुंचता है वो अपना मोबाइल स्विच ऑफ कर देते हैं या फिर आपका नंबर ब्लैक लिस्ट में डाल देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। तो इससे क्या होता है ना, सामने वाले के ड्राइवर्स जो भी होते हैं उनका एक कंफ्यूजन हो जाता है कि हमको ये सामने वाले बंदे की ड्यूटी जो पड़ी है वो सही है क्या नहीं है, हमारे पैसे डूब जाएंगे क्या नहीं जाएंगे। इस चीज़ को परखने के लिए bhadegadi ने एक फीचर्स अपडेट किया है जिससे आप आसानी से पता कर सकते हो कि ये जो ड्यूटी है वो बंदे ने सही ड्यूटी डाली है, ये अगर डाली है फेक ड्यूटी पता कर सकते हो। वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो दोस्तों मैंने मोबाइल की स्क्रीन यहाँ पे लगा दी है, आपको बताऊंगा कि आपको अपनी ड्यूटी फेक ड्यूटी है, फेक वेंडर है, फ्रॉड बंदा है, किस तरीके से अपनी ड्यूटी को पहचान करनी है और आपको फ्रॉडगिरी से बचना है। ये वाली वीडियो जो लोग bhadegadi यूज़ कर रहे हैं उन सभी को शेयर करना, अपने ग्रुप में, सर्कल में सभी को शेयर कर देना, ताकि किसी भी बंदे को प्रॉब्लम ना आए और किसी के साथ भी फ्रॉड ना हो। इस चीज़ के लेकर मैं आपको विद प्रूफ विद प्रैक्टिकल सारी चीज़ें बताऊंगा, ताकि आपका जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाए। बहुत सारे भाई मुझे पूछते हैं ये एडवांस पेमेंट क्यों लिया जाता है, अक्सर एडवांस पेमेंट लेने का सिस्टम क्या है। तो आप अपना एडवांस पेमेंट बिना किसी झिझक के, बिना किसी टेंशन के दे सकते हो। अगर आपके साथ फ्रॉड हो भी गया है तो उससे कैसे बचना है और हो गया तो उससे कैसे निपटना है, वो पैसा कैसे वापस आएगा, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा रिपोर्ट वगैरह करने की। तो सबसे पहले आपको bhadegadi एप्लीकेशन आपके पास ऑलरेडी है, यूज़ कर रहे हैं तो फिर आपको कोई टेंशन नहीं है। अगर यूज़ कर रहे हैं तो, नहीं यूज़ करते हैं अगर पकड़ने वाले हैं तो आप ये भी वीडियो देख लें ताकि आपका जो कन्फ्यूजन है वो क्लियर हो जाए। हमारा जो पेज है bhadegadi का इंटरफेस इस तरीके से आएगा, होम पेज, इसको देख लेना है। यहाँ पर जो ड्यूटी वगैरह आती है वो यहाँ से इस तरीके से निकल के आएंगी, वो आप देख लेंगे। यहाँ से जो ड्यूटी वगैरह पड़ी होती है ना, इसमें से कोई भी ड्यूटी पड़ी है, एक एग्जाम्पल के लिए ले लें कि हमारे पास जो ड्यूटी पड़ी है उसको ले लेते हैं। ये ड्यूटी पड़ी हुई है दिल्ली से अहमदाबाद के लिए, ये वाली ड्यूटी पड़ी है दिल्ली से अहमदाबाद। अगर कोई बंदा दिल्ली से अहमदाबाद आ रहा है तो इसके अंदर ये बंदा कैसे पता करेगा कि ये अगर न्यू बिगिनर्स ड्राइवर है या फिर ऑलरेडी है। चलो इस बंदे को कोई पहचानता है तो ठीक है नाम से या फिर उसके टूर एंड ट्रैवल से, अगर उसकी पहचान है तो ठीक है, अगर नहीं पहचानता है तो उसकी ड्यूटी को कैसे पहचानना है कि ये जो ड्यूटी है वो सही है, हमारा पैसा नहीं फंसेगा। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर उसका नंबर है, प्रोफाइल यहाँ से निकलेगी, वो मैंने आपको बताई पिछली वाले वीडियो में। इसकी यहाँ से ये प्रोफाइल निकलेगी, ठीक है। रिपोर्ट वगैरह करने का ऑप्शन यहाँ से आता है, नीचे लिखा हुआ है, ये वाले में रिपोर्ट कर सकते हैं अगर ये फेक बंदा है तो। जरूरी नहीं है, ये एक एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ आपको। यहाँ से ये नंबर इसका निकलेगा, ठीक है। अगर हम यहाँ से नंबर लेंगे, ये वाला नंबर लेंगे, इस ड्यूटी का पता करना है कि ये सही ड्यूटी है या फेक ड्यूटी है। यहाँ से ये नंबर लेंगे क्योंकि हमें नंबर इसी नंबर से कॉल करके हमको ड्यूटी उठानी होती है। तो ये जो नंबर है ना, इसको हम करेंगे, क्या करेंगे, कॉपी करेंगे। ये नंबर को हमने कॉपी किया, कॉपी करने के बाद इसको हमने कॉपी कर लिया है, ठीक है। अब इसको हटा देते हैं। इसको कॉपी करने के बाद हमको वापस bhadegadi पे आ जाना है और अपना होम पे, होम इंटरफेस पे आ जाना है, डैशबोर्ड पे, ठीक है। सामने हमारा इस तरीके का पेज होगा, हम इसको ऊपर से स्क्रॉल करेंगे, तो हमको कई सारे ऑप्शंस नज़र आते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कई सारे ऑप्शंस हैं जो हमको नज़र आएंगे। पहला कौन सा है, मार्केट पैलेस, दूसरा रिक्वायरमेंट जो वहाँ से ड्यूटी निकलती है। ये तीसरा जो वाला जो ऑप्शन है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंबर सर्च। यहाँ से निकलेगा अवेलेबल कार, व्हीकल ग्रुप है, यहाँ पे बिजनेस सिटी वगैरह ऐड करते हैं वो है, और यहाँ से ट्रेनिंग वीडियो है। तो हम चले जाते हैं वेबसाइट, वापस जाएंगे तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट जो ऑप्शन है, जो अपडेट दिया गया है, वो है मेंबर सर्च, ये वाला। इसको क्लिक करेंगे हम तुरंत, ठीक है। इसको जैसे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर ऑप्शन में आपको क्या लिखा है ऊपर की साइड आपको देख लेना है। देखिए ऊपर लिखा हुआ है लाइन के साथ, आप देखेंगे यहाँ पर किसी भी गाड़ी वाले की कहानी, जस्ट प्रोफाइल, मतलब समझ रहे हैं ना आप, किसी भी गाड़ी वाले की कहानी, कोई भी ड्राइवर है, वेंडर है, उसकी कहानी यहाँ से निकल के आएगी। यहाँ पे नीचे की साइड आप देखेंगे क्या लिखा है, किसी भी नंबर को डालो और देखो bhadegadi मेंबर है या नहीं, ठीक है। अब हमको यही चीज देखनी है कि जो ड्यूटी पड़ी थी उसको वो मेंबर इस एप्लीकेशन पे है क्या नहीं। अगर है तो जैसे ही नंबर पूरे होंगे यहाँ पर इस टाइप का सर्च नंबर आ जाएगा। ये हम जैसे ही सर्च करते हैं तो उस बंदे की पूरी प्रोफाइल यहाँ पर आ जाएगी ऊपर, जैसे हमने वो नंबर किया। तो यहाँ पे देखिए जो नंबर हमने डाला था वो नंबर यहाँ पर ऑलरेडी आ चुका है। ये नंबर है उसका, नाम से ये है, तो उसकी यहाँ से इस नंबर से वेरीफाई है ऑलरेडी, ये बंदा यहाँ से है, ठीक है। अगर ये फ्रॉड है तो वो कैसे करना है, ये बंदा क्लियर ही है, ठीक है, इसी नंबर से इसने अपना अकाउंट bhadegadi पे बनाया हुआ है, तो ये वाली जो ड्यूटी है वो परफेक्ट है, सही है, मतलब इसी नंबर से है। तो हम अगर ये बंदा हमारे साथ फ्रॉड भी करता है तो हम इसको पकड़ सकते हैं, क्योंकि नंबर इसका यही है bhadegadi में। अगर नंबर इसने चेंज किया है, वहां पर नंबर दूसरा चेंज कर देते हैं कभी-कभी, तो नंबर अगर चेंज किया है या नंबर दूसरा कोई आ रहा है उसमें ऐड कर देते हैं, कुछ लोग फॉरवर्ड कर देते हैं, तो उसको कैसे पहचाना। देखिए यहाँ से अगर हम छः सौ पंचानवे लास्ट में नंबर है एक एग्जांपल के लिए, तो मैं अगर यहाँ से नंबर चेंज कर दूँ, थ्री लगा दूँ, तो मैंने फाइव हटा दिया और यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर क्या लिख के आया है, ये पूरा आप देख सकते हैं, ये पूरा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये फ़ोन नंबर bhadegadi में ऐप में रजिस्टर्ड नहीं है, ये खुद ही बता देता है कि ये नंबर bhadegadi में रजिस्टर्ड नहीं है, ठीक है। तो ये होता है पता करने का तरीका कि आपको अपना अमाउंट डालना है। अगर मैं यहाँ पे सीधा नंबर डाल देता हूँ, सही जो नंबर है वो यहाँ पे डाल देता हूँ, तो उसकी पूरी हिस्ट्री आ जाएगी सीधी सामने। लोग इसी चीज़ को चेक नहीं करते और अपना एडवांस पेमेंट दे देते हैं। देने के बाद अगर उसका नंबर कोई चेंज है, वो फॉरवर्ड करेगा दूसरे नंबर से, तो जो bhadegadi ओनर होते हैं वो रिपोर्ट करने में उनके पास नंबर जो ऐड होता नहीं है, इसकी चक्कर में वो आपकी हेल्प नहीं कर पाते हैं। और उनकी हेल्प ना करने की वजह यही होती है कि लोग नंबर जो रजिस्टर्ड है एप्लीकेशन पे वो नहीं होता है और फ्रॉड करने वाले दूसरे नंबर से वो फ्रॉड कर देते हैं। तो जब भी आप ड्यूटी उठा रहे हैं वो नंबर डाल के ज़रूर चेक कर लें, पैसे एडवांस पैसे देने से पहले। अगर वही नंबर है तो बहुत आसानी से जो ओनर है इस ऐप के वो बहुत आसानी से आपकी हेल्प कर सकते हैं। एट्टी टू एटी परसेंट आपकी अच्छी खासी हेल्प हो जाएगी अगर बाई चांस आपके साथ कोई फ्रॉड हुआ है तो। तो ये मेंबर जो सर्च का ऑप्शन दिया गया है, अगर जिस बंदे ने, जैसे माना मैं हूँ, अगर मैंने कोई आईडी बनाई है, अपना आधार कार्ड लाइसेंस डाला हुआ है तो और मेरा एक कॉन्टेक्ट नंबर होगा, तो ये तीन चीज़ें मेल खाएंगी तभी आप पकड़ सकते हो किसी को भी, किसी ने भी आपके साथ फ्रॉड वगैरह किया है तो। ये नंबर डालने के बाद आपकी प्रोफाइल ऊपर हो जाएगी और नंबर आसानी से उसको उसका एड्रेस आधार कार्ड पे, लाइसेंस पे जो भी एड्रेस है उसका पता का पता लगाया जा सकता है कि बंदा कौन है, कहाँ से है, कहाँ से बिलोंग करता है, कहाँ रहता है, उसके नंबर ट्रेस किया जा सकता है। तो इस फ्रॉड से बचने का एक आसान तरीका है, अगर आप इस bhadegadi को एप्लीकेशन को यूज करते हैं, किसी को भी अगर अनजान है, न्यू बिगिनर्स खास करके बहुत ज़्यादा उनको तकलीफ होती है और पुराने ड्राइवर्स भी हैं, तो जितने भी इस एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं, एक सेकंड का काम है, नंबर कॉपी करो, डालो और तुरंत चेक कर लो। यही नंबर से हम ड्यूटी उठा रहे हैं, इसी नंबर से हम सब कुछ कर रहे हैं, उसका पेमेंट वगैरह, तो नंबर वेरीफाई है, bhadegadi से ऐड है, अटैच हो चुका है, वेरीफाई हो चुका है, तो फिर आप पेमेंट कर सकते हो। अगर वो फ्रॉड करता भी है तो आपकी bhadegadi चौबीस बाई सात आपकी हेल्प करेगी उसी नंबर से। अगर नेक्स्ट नंबर निकला और आपने पेमेंट कर दिया तो बहुत मुश्किल हो जाती है उसको ढूंढना। तो फाइनली आप समझ गए होंगे, कुछ कंफ्यूजन वगैरह होती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर लेना और इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां से जिसने डाउनलोड नहीं की है वो डाउनलोड करके अपना बिजनेस बढ़ा सकते हैं। तो फाइनली आज का वीडियो इतना ही था, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।